नमस्कार बच्चों इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिसकस करेंगे क्लासिक्स के मल्टिपल चॉइस कोशन्स और जो मल्टिपल चॉइस कोशन्स होंगे हिस्ट्री का चैप्टर मबर फाइफ है जिसका नाम है वेदिक पीरियड वस रूरल देखिए वेदिक पीरियड में जो सुसाइटी थी हो कैसी थी रूरल थी वेर स्मॉलिष्ट पॉलिटिकल यूनिट वस कॉल्ड तो जो स्मॉलिष्ट पॉलिटिकल यूनिट हुआ करती थी उस समय पे तो उसको क्या कहते थे, तो A option is gram, B option is village, C option is vis, and D option is jan, ठीक है, तो इसका answer क्या हो जाएगा, vis is the correct answer, that is option number C, next question is question number 3, इसमें कहा गया है, which class of people were known as गहपतीज, तो गहपतीज किसको कहा जाता था, तो ऐसे class of people को कहा जाता था, A option is priest, B option is landed people, या C option is traders, तो B option इसमें सही हो जाएगा that is landed people, ठीक है, तो landed people जो होते थे, उनको क्या कहते थे, गहपतीज कहते थे, next question is question number 4, question 4 में कहा गया है, capital of सूर सेन, तो सूर सेन एक महा जनपद है, इसकी capital क्या है, तो इसकी capital जो थी, उसका नाम था, मतुरा, ठीक है, तो इसमें जो option हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, मतुरा will be the correct answer, next question देखते है, question number 5 है, question 5 में कहा गया है, महा जनपद was usually ruled from its, तो महा जनपद की जो ruling होती थी, जो भी rule करता था, जो भी ruler होता था महा जनपद का, वो कहां से महा जनपद को rule करता था, तो first option agricultural town, second option is capital city and third option is temple places, तो इसका answer है, capital city, तो कोई भी जो भी वहाँ पे महा जनपद हुआ करते थे पहले, वो capital city से rule किये जाते थे, next is question number 6, अश्वमेग, ritual was performed by dash sacrifice, तो किसकी sacrifice होती थी, sacrifice मतलब ऐसा नहीं है कि बली चड़ाई जाती थी, इसमें horse को छोड़ दिया जाता था, भी horse को रोक लेता था, ठीक है, राजा क्या करता था, horse को छोड़ देता था, और जो भी दूसरा king उस horse को रोकता था, उस उन दोनों राजाओं की लडाई होती थी, और जो राजा जीतता था, वो सबसे strongest माना जाता था, तो इस तरीके से यहाँ पर अश्वमेग, यग्य हो approximately 22 जनपत्स थे, ठीक है, next is question number 8, तक्ष शिला was the capital of, तक्षिला किसकी capital थी, तक्षिला capital थी, गंधार की, तो C option, गंधार विल भी दा, correct answer, next question is question number 9, question 9 में कहा गया है, बिंबिसार and अजाज शत्रू, यहाँ पर थोड़ी सी स्पेलिंग गलत हो गई है, बिंबिसार and अजाज वर्दर रूलर आफ, तो देखे, यह बहुती strong leaders थे, बहुती strong rulers थे, किसके strong rulers थे, मगद के थे, और यह क्या चाहते थे, सारे जनपत्स अपने में करना चाहते थे, सबको कंकर करना चाहते थे, यह इनकी मान सिकता थी, ठीक है, तो यह कौन किसके ruler थे, तो मगद empire के ruler थे, मगद की capital क्या थी, तो मगद की capital थी, राजग्रिहा, ठीक है, तो राजग्रिहा की बात यह आपे कर भी दी गई है, राजग्रिहा which was later known as partly putr, ठीक है, तो राजग्रिहा कोई बात में क्या कहा गया, partly putr कहा गया, was the capital of dash, तो किसकी capital है, मगद की capital है, तो C option इसमें सही हो गात है इसकी capital आपको बतानी है क्या है तो इसकी capital arguing V से वज होता और वि से क्या होता है वह जानी कहां पे है बिहार में है ठीक है यह भी आपको पता होना चाहिए राज्ग्रीहँ भी कहां पिलिप बिहार किम है उत्रप्रदेश में है लिख इसक फेकर सबस्राकी next is question number 13 जन और संग is the form of government followed in which kingdom तो जन बोला जाए या संग बोला जाए तो ये किस kingdom की government है जो follow करती थी मतलब कौन सी kingdom है जो इस type की government को follow करती थी तो 13th question का जो answer होगा वो क्या हो जाएगा option number B, वज्जी ठीक है वज्जी is the correct answer of question number 13 question 14 देखते है 14 में कहा गया है अंग महाजनपद find references in महाभारत and अथर्ववेद तो अंग जो महाजनपद है आपने सुनाओगा अंग राज तो अंग राज कौन थे? कर्ण थे ठीक है तो ये कहीं ना कहीं इनका एक बहुत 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 उलेक है किसमें महाभारत में और अथर्ववेद में तो ये बाद बिलकुल सही है तो true will be the correct answer question 15 देखते हैं 15 में कहा गया है चमपा is the capital of तो चमपा किसकी capital है? ये आपको बताना है तो चमपा capital है किसकी? अंग की ठीक है तो अंग जो महाजनपदर्द की capital क्या थी? चमपा थी question 16 देख लेते हैं 16 में कहा गया first buddhist council was held in किस जगह पर पहली buddhist council हुई थी? तो पहली buddhist council हुई थी कहां पर राजग्रीहा में तो a option will be the correct answer second कहां हुई है? वैशाली में हुई है third पाटली पुत्रा में हुई है fourth कहां पर हुई है कुंडल वन में हुई है next question देखते है question number 17 है question 17 में क्या कहा गया है which city got its name from river Varuna and Asi as cited in the मच्चपरौान मच्चपरौान में एक city का नाम है जो दो river की वज़े से पढ़िया है वो है Varuna और Asi तो वो city का नाम क्या है उस city का नाम है क्या Varuna असी तो देखें Varuna जो है Varun जो है Varuna जो है वो Varuna से आया और Asi जो है वो एक और river है तो दो rivers है ठीक है मच्परौान में ये चीज़ कही गई है next is question number 18 question 18 में क्या का गया है what was located around the present day तो what's कहां पर located है मतलब अगर आज what's kingdom होता तो कहां पर होता तो ये approximately जो जगह थी ये इलहाबाद की जगह है आज के जिसको आज प्रयाग राज कहा जाता है next is question number 19 which of the following महा जनपद is located in present day पाकिस्तान तो पाकिस्तान में कौन सा महा जनपद located है मतलब जो present day पाकिस्तान है उसमें कौन सा महा जनपद located होता तो ये है option पर गंधार तो D option सही है रावल पिंडी एक जगह है पाकिस्तान में रावल पिंडी ठीक है वहाँ पर ये जो हमारे पास है गंधार वो located है next is last question last question में कहा गया है which of the following is correct regarding major changes in agriculture तो जो उसमें major changes हुए थे agriculture में आपको बताना है उससे related कौन सा question कौन सा option सही है तो first कहा गया है growing use of iron plow shares which increase the production बिल्कुल सही है iron के plow use होने लग गये थे जिससे production तेजी से increase हो गया था और second कहा गया है farmers begin transplanting paddy अब जो paddy थी पहले क्या होता था seeds को ऐसे ही fake दिया जाता था ठीक है बिखेर दिया जाता था पूरे खेत में और paddy उग जाती थी जिससे कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एक नुकसान seeds का भी होता था और proper तरीके से production भी नहीं हो पाता था लेकिन बाद में क्या हुआ transplantation सीख गये कि कैसे paddy का transplantation किया आता है तो अब जो seeds हैं उनको throw नहीं किया जाता था बाकायदा जो छोटे-छोटे से पेड़ होते थे उनको पहले बो के transplant किया जाता था तो जो उससे production तीजी से बढ़ गया तो इसका अंदलब दोनों option जो है वो सही है तो इसका answer क्या हो जाएगा C will be the correct answer तो 20th question का जो answer है ये दोनों ही option उसके सही है तो answer हो जाएगा both A and B तो ये हमारे पास 20 questions थे जो अभी हम लोग ने discuss किये chapter था chapter number 5 chapter number 4 तक के MCQs हम लोग पहले भी दे चुके हैं बागी के जो भी chapters बचे हुए हैं उसके MCQs बहुत ही जल्द आपको मिल जाएंगे तो हमारे वीडियो से हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दिजेगा तो आज के लिए फिलाल इतना ही रखते हैं थैंक यू वरे मच गुडबाई जेहिंद